दोस्तों, प्रकृति का यह नियम है, जब भी कोई भी जीव इस धरती में पैदा होता है, उसे एक ना एक दिन मरना ही है। पर कभी कुछ कारणों की वजह से उनकी पूरी प्रजाति ही खत्म हो जाती है, जिसके कारण उनके जैसा जीव कभी भी इस धरती में फिर से पैदा नहीं हो पाता है, जिसे हम extinct होना कहते हैं। दोस्तों, आज की वीडियो में हम दिखाएँगे कुछ ऐसे ही जानवरों की वो आखिरी वीडियोस। इसके बाद वो जानवर इस धरती में फिर से कभी देखे नहीं गए। पिरेनियन आइबेक्स। दोस्तों, किसी समय में पिरेनियन आइबेक्स यूरोप में पाए जाते थे। यूरोप में इनकी संख्या लगभग पचास हजार से भी ज़्यादा हुआ करती थी, पर हंटिंग और इनअप्रोप्रिएट हैबिटेशन के कारण नाइनटीन सेंचुरी आते आते इनकी संख्या में काफ़ी गिरावट आ गई और साल 1910 में पूरी दुनिया में इनकी संख्या सिर्फ 40 ही बची रह गई थी और साल 2000 में इन्हें ऑफिशियली extinct डिक्लेयर कर दिया गया था। दोस्तों, पेरेनियन आइबेक्स को विज्ञान के इतिहास में काफ़ी एक अहम जानवर माना जाता है, क्योंकि साल 2000 में extinct होने के बाद वैज्ञानिकों ने साल 2003 में इस जानवर को फिर से एक बार जिंदा किया था। दोस्तों, साल 2003 में वैज्ञानिकों ने सक्सेसफुली इस जानवर का क्लोन बनाया था। दोस्तों, क्लोन यानी कि वैज्ञानिक तरीके से किसी भी विलुप्त हुए जानवर के डीएनए को लेकर फिर से एक बार उस जानवर को जिंदा करना। साल 2003 में वैज्ञानिकों ने एक फीमेल पिरेनियन आइबेक्स को क्लोन किया था, पर क्लोन करने के कुछ मिनटों के बाद ही उसकी जान चली गई। पर फिर भी इस क्लोन को विज्ञान के इतिहास में सबसे सक्सेसफुल क्लोन एक्सपेरिमेंट माना जाता है और वैज्ञानिकों के हिसाब से कि आने वाले समय में वो पिरेनियन आइबेक्स को फिर से एक बार जिंदा कर पाएंगे। tasmanian tiger. दोस्तों, किसी ज़माने में ऑस्ट्रेलिया और तस्मेनिया के जंगलों में ये टाइगर की प्रजाति पाई जाती थी। सिर्फ तस्मेनिया में ही लगभग पाँच हज़ार से ज़्यादा तस्मेनियन टाइगर्स पाए जाते थे, पर हंटिंग और इनअप्रोप्रिएट हैबिटेशन के कारण इनकी संख्या पे भारी गिरावट आने लगी और साल 1930 आते आते पूरी दुनिया में सिर्फ एक ही tasmanian tiger बाकी बचा हुआ था। उसे फुल सिक्योरिटी के साथ रखा गया था, पर फिर भी 1936 में उसकी भी मौत हो गई और इस टाइगर की प्रजाति को 1936 में ऑफिशियली extinct डिक्लेयर कर दिया गया। western black rhino. दोस्तों, राइनोस की काफ़ी सारी प्रजाति आज विलुप्त होने की कगार में है और काफ़ी सारी प्रजाति पहले भी विलुप्त हो चुकी है। उनमें से ही एक रेयर स्पीसी हुआ करती थी western black rhino. दोस्तों, western black rhino पूरी तरीके से ब्लैक कलर की हुआ करती थी। इनके इस अलग कलर के कारण ही पूरे राइनोस की स्पीशी में इन्हें एक काफ़ी अहम स्पीशी माना जाता था। सब राइनोस की तरह ही इनका भी शिकार उनके सींगों के कारण ही किया जाता था और हंटिंग के कारण ही साल 2011 में इनकी पूरी की पूरी स्पीशी ही खत्म हो गई और साल 2011 में इन्हें ऑफिशियली extinct डिक्लेयर कर दिया गया।
बर्बरी लायन। दोस्तों, किसी ज़माने में Barbary lion North Africa, Morocco से लेकर इजिप्ट तक पाए जाते थे, पर हंटिंग के कारण इनकी संख्या काफ़ी ज़्यादा कम हो गई और 1960s में आते आते इनकी संख्या नाक के मुकाबले हो गई और 1960s में इन्हें ऑफिशियली extinct डिक्लेयर कर दिया गया। बर्बरी लायंस एक लायंस की प्रजाति हुआ करती थी जो एक एवरेज लायन से कुछ हद तक बड़े हुआ करते थे। तो दोस्तों, ये थी इन जानवर की वो आखिरी वीडियो footages. इसके बाद इन जानवरों को कभी भी इस धरती में फिर से देखा नहीं गया। पर वैज्ञानिकों के हिसाब से एक दिन ऐसा ज़रूर आएगा कि हम सारे विलुप्त हुए जानवरों को फिर से एक बार जिंदा कर पाएंगे। आशा करते हैं कि आपको आज की जानकारी पसंद आई होगी। इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। मैं Unseen इजाज़त देता हूँ आपसे, मिलता हूँ एक नए वीडियो के साथ।